अस्सलाम वालेकुम एंड हाई एक्सपर्ट्स, क्या हाल चाल है। मैं हूं शब्बीर अहमद और आप देख रहे हैं मेरा channel Shabir Sharrow. Friends, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं fiverr की gig के बारे में। जी हाँ, gig के बारे में बताने वाला हूँ, gig क्या है और इसे किस तरह आपने क्रिएट करना है। जिस तरह मैंने पहली वीडियोस में बताया कि what is fiverr, आपने सेलर्स अकाउंट कैसे बनाना है, fiverr पे बायर अकाउंट कैसे बनाना है, तो ये चीज़ें मैंने आपको पहले बता दी हैं, प्लेलिस्ट में शामिल है, अगर आपने नहीं देखे तो वहाँ से आप जाके इन्हें देख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा मैं आप बताने वाला हूँ आपको gig के बारे में, gig कैसे क्रिएट करने हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जिन्हें सेलर्स, बायर और इन चीज़ों के बारे में पता है और बना लेते हैं, सेलर पे अकाउंट बना लिया, fiverr पे बना लिया, और लेकिन मुश्किल क्या होती है gig बनाने में। Gig बनाना थोड़ा सा थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं होने वाला। अगर मेरी वीडियोज़ को देखते हैं तो आपके लिए बहुत आसानी है, ठीक है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि gig कैसे क्रिएट करनी है। मैं आपको चलता हूँ अपने स्क्रीन की वीडियो की तरफ, वहाँ पर आपको बताऊँगा कि आपने gig कैसे क्रिएट करनी है। सो चलते हैं, लेट्स बिगिन।
और आज की जो वीडियो है हमारी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, जिसमें मैं आपको अपनी fiverr सीरीज़ जो हमारी चल रही थी, जिसमें मैंने आपको बायर अकाउंट का बता दिया था, सेलर अकाउंट का बता दिया था, ठीक है, वो आप मैं नीचे वीडियो में लिंक दे दूंगा, आप बायर अकाउंट और सेलर अकाउंट भी देख सकते हैं। आज की जो वीडियो है ये जो पिछली दो वीडियोस गुजरी हैं उन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें हम बनाएंगे fiverr की एक प्रोफाइल। Gig क्या होती है? Gig एक प्रोफाइल होती है जिसमें आपके बारे में लिखा जाता है कि भाई आप क्या कर सकते हो, आप इस काम में माहिर कितने हो, एक्सपीरियंस क्या है आपका, ठीक है, और आपके आप कुछ अपने बारे में लिखते हो कि यार मैं और क्या क्या चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है, और आपकी पिक्चर होती है और उस पर लिखा हुआ होता है, आपका पूरा एक फ्लायर बना हुआ होता है, नाम वगैरह, ये सब कुछ, ठीक है। तो ये gig होती है, ये मेन gig होती है। मैं gig आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं आज आपको जो gig बनाना सिखाने लगा हूँ वो gig जो है वो आपकी अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग पे है। क्यों ये मैंने सेलेक्ट इसलिए किया क्योंकि यार जो फील्ड है वो ई कॉमर्स की है, तो इसलिए मैंने कहा कि चलो ई कॉमर्स पे ही मैं ज़रा एक gig बनाना आप लोगों को सिखा देता हूँ, ठीक है। Gig देखो यार एक किस्म की होती है, ठीक है, gig एक किस्म की होती है, आपने बस उसमें एसईओ थोड़ी सी चेंज करनी होती है, बाकी gig सारी सेम तरीके से बनती है, चाहे आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग की बना लो, चाहे आप प्रोडक्ट हंटिंग की बना लो, चाहे आप दूसरे वीडियो एडिटिंग में चले जाओ, सॉन्ग एडिटिंग में चले जाओ, एनिमेशन वगैरह में, प्रोग्रामिंग टेक वगैरह में चले जाओ, किसी में भी चले जाओ, gig बनाने का तरीका सेम रहेगा, ठीक है। उसके कीवर्ड चेंज हो जाएंगे, उसका gig का नाम चेंज हो जाएगा, उसकी एसईओ थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ gig होती क्या। देखो मैंने यहाँ पे एक चीज़ सर्च की, अमेज़न प्रोडक्ट, ये देखें, अब यहाँ पे देखें अमेज़न बैकग्राउंड फोटोज़, ठीक है, अमेज़न प्रोडक्ट रिसर्च, ये देखें आज हम इस पे बनाने लगे हैं। अमेज़न प्रोडक्ट रिसर्च और प्रोडक्ट हंटिंग एक ही चीज़ होती है, ठीक है। हंटिंग यानी कि उसको रिसर्च करना, उसकी हंटिंग यानी उसका शिकार करना, ठीक है। ये देखो Amazon product hunting and Amazon product, यहाँ पे ये रिसर्च, ये दोनों एक चीज़ें ही हैं, ठीक है। दोनों कीवर्ड्स मेरे पास इस टाइम आ रहे हैं। कह रहा है आपने किस पे, मैं अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग पे करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो जैसी मैंने अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग पे gig खोली है, देखो यहाँ पे मैं आप नीचे आपको थोड़ा सा लेके जाता हूँ, ये सारी ये जो चीज़ें आ रही है ना, प्रोफाइल बनी हुई है कि I will do Amazon product, uh, hunting for F B A, Amazon product research, ये होती है gig जिसमें आप अपने बारे में बताते हो। जो बायर और सेलर अकाउंट होता है वो तो आपका एक fiverr के साथ जुड़ने के लिए अकाउंट होता है, ठीक है। ये जो आपकी gig होती है ये आपको आपके क्लाइंट के साथ जोड़ती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप आएँ तो देखेंगे कि I will do Amazon product hunting for F B A, Amazon product research for private label, ठीक है। उसके बाद मैं नीचे आ जाता हूँ, नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी gig के बारे में लिखा हुआ है, about this gig, are you looking for the best product hunting services. बाकी इसने लिखा हुआ है कि आप सही जगह पे आए हैं, मैं ये ये चीज़ यूज़ करती हूँ, ठीक है, क्योंकि लड़की की gig है तो I am offering you the following services. उसने अपनी सर्विसेज लिखी हुई है कि मैं क्या क्या सर्विस आपको ऑफर कर सकती हूँ अगर मैं प्रोडक्ट हंटिंग करूँगी तो उस प्रोडक्ट हंटिंग का मैं क्या उसमें मतलब क्राइटेरिया क्या रखूँगी, किस क्राइटेरिया पे मुझे बेस्ट प्रोडक्ट मिलेगी जो मैं आपको डिलीवर करूंगी आगे। उसके बाद आप अगर नीचे आएँ तो उसने बड़े ही अच्छे अंदाज से उसने टूल के बारे में बताया हुआ है कि भाई मैं टूल कौन से यूज़ करूंगी, data will be provided using the following tools, ठीक है। ये टूल्स के बारे में लिखा, वाई सेलेक्ट मी, आप मुझे क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, मुझे आपका स-, आप मुझे क्यों सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, मुझे सेलेक्ट करने का मकसद क्या है, ठीक है, मैं क्या सर क्या चीज़ आपको ऐसी दे सकती हूँ, ठीक है, जो दूसरे लोग नहीं कर सकते, ठीक है, तो मैं कितनी बेहतर हूँ वो ये बताना चाहती है। और उसके बाद कहते हैं available for Amazon U S U K Canada, ठीक है। उसके बाद वो ये बता रही है कि मैं किन किन मार्केट प्लेसेस पे काम करती हूँ। कहती है मैं अमेजोन पे काम करती हूँ, अमेजोन पे किस मार्केट प्लेस है जी, U S A, U K है एंड कनाडा है, ठीक है। उसके बाद कहती है have custom requirement for your Amazon F B A product research, sure please message me and will discuss more. उसके बाद अगर आप इधर आएँ तो इसने लिखा हुआ है कि भाई अगर आप one product plus, uh, keyword, uh, keyword analysis, ठीक है, उसके बाद कंपटीटर एनालिसिस और डिटेल रिपोर्ट अगर आप लेते हो तो मैं आपको ये काम कर दूंगी सात हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये में, ठीक है। और उसके बाद अगर आप यहाँ पे आएँ तो आपको आपकी कीमत बढ़ जाएगी, बारह हज़ार सात सौ इक्यावन रुपये हो जाएगी। प्लाटिनियम में दो प्रोडक्ट होंगी आपके पास, प्रोडक्ट्स होंगी, कीवर्ड्स एनालिसिस होगा, कंपटीटर एनालिसिस होगा, सप्लायर इन्फॉर्मेशन होगी, डिटेल रिपोर्ट होगी। आप देख सकते हो कि यार जब जैसे मैं स्टैंडर्ड पे आया तो बारह हज़ार इसकी प्राइस हुई है, तो उसने अपनी जो सर्विसेज है वो भी बढ़ा दी है, ठीक है। उसके बाद आप इधर आएँ प्रीमियम पे, ठीक है, प्रीमियम पे कहती है डायमंड है ये मेरे पास, कहती जी ये इसमें जो आपको ऑफर दूंगी वो ये होगी कि पंद्रह हज़ार नौ सौ उनतालीस रुपये में ऑफर दूंगी, यानी fifteen thousand nine hundred thirty nine rupees. अगर आप इसको डॉलर्स में कन्वर्ट कर लें, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कितनी प्राइस बनेगी। थ्री प्रोडक्ट होंगी, कीवर्ड एनालिसिस होगा, कंपटीटर एनालिसिस होगा, टू सप्लाई इन्फॉर्मेशन होगी, प्रॉफिट कैलकुलेशन होगा, प्लस रिपोर्ट होगी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इसके इधर आ जाऊं, ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं कि इसने अपना एक बहुत अच्छा, अ, मतलब कि एक प्रोफाइल फ़ोटो लगाई हुई है, ठीक है, कि अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग करूंगी जी, high in demand winning product होगी मेरी, जंगल स्काउट, हीलियम 10, मर्चेंट वर्ल्ड, उसने टूल जो मैंने टूल क्या नाम होता है आपको बताए हुए हैं, उन टूल के बारे में इसने बता दिया और ऑर्डर नाउ पे क्लिक कर दिया। बड़ा अच्छा सा मतलब डिसेंट सा बनाया हुआ है। तो अब मैं इधर आता हूँ, आपको ज़रा अपनी थोड़ी सी gig के बारे में बता दूँ। ये देख सकते हो आप लोग, यार ये मेरी gig है, ठीक है, हमजा वसीम के नाम से। इसमें तीन gigs हैं, एक तो प्रोडक्ट हंटिंग, अ, फॉर पीएल है, एक तो प्रोडक्ट हंटिंग फॉर होलसेल है और एक लिसनिंग पे है, ठीक है। यहाँ पे मैंने खोली भी होगी अपनी भी, आ, हाँ ये देखे ना, जैसे मैंने अपनी अब खोली हुई है। अब यहाँ पे देखो कि यहाँ पे आप जब पहचाने जाते हो ना किसी चीज़ से, जब आपकी gig बनती है तो आप अपनी एसईओ से पहचाने जाते हो। एसई क्या होती है, एसईओ क्या होती है, search engine optimisation. Search engine optimisation से आप कैसे पहचाने जाते हो, जैसे ये देखो यहाँ पे अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग लिखी हुई है, कोई भी बायर आएगा वो यहाँ पे आके सर्च करेगा, यहाँ पे आके वो सर्च करेगा अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग, जैसे कि ये सर्च करता है तो मेरी gig जो है वो भी इसको शो होगी। और मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट रिसर्च भी लिखा हुआ, जैसे आप देख सकते हो ये प्रोडक्ट और ये मैंने लिखा हुआ है रिसर्च। मैंने कहा I will do Amazon product hunting and product research, क्योंकि लोग इसको दो नाम से जानते हैं, एक तो प्रोडक्ट हंटिंग के नाम से जानते हैं, एक प्रोडक्ट रिसर्च के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो मैंने इसलिए दो नाम लिख दिए कि लोग कोई भी नाम अगर बायर डाले तो मेरी gig भी पेज पे शो हो जाए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपको यहाँ पे लेके आऊँ तो आप बहुत से लोगों की gig देख सकते हो कि I will do Amazon product hunting and research for wholesale F B A, wholesale पे भी लोग कर रहे हैं प्रोडक्ट हंटिंग और रिसर्च, ताकि कीवर्ड्स अच्छे आए। उसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने जो अपनी gig बनाई थी इस पे मैंने क्या किया है कि देखो what is Amazon F B A product hunting, मैंने इसका बता दिया क्या है, वाई मी, आप मुझे क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और मैंने अपना क्राइटेरिया, उसने अपना क्राइटेरिया अलग बताया हुआ था, मेरा जो criteria product best winning product जो मैंने तलाश करनी है, ठीक है, उसका मेरा क्राइटेरिया क्या है। मार्केट प्लेसेस मैंने अपनी बता दी हैं, टूल्स के बारे में बता दिया है, ठीक है। ये सारी मेरी क्या है। अब यहाँ पे अगर आप आओ तो मैंने कुछ चीज़ों को हाईलाइट किया हुआ है, ये देखो यहाँ पे what is Amazon F B A product research, ये भी मेरा एक कीवर्ड बनता है। जैसी बायर अगर ये पूरा ये Amazon F B A product research अगर वो सेलेक्ट करता है तो मेरी भी जो gig है वो शो होगी। ये होता है जी आपका कीवर्ड, ठीक है, ये आपको रैंक करवाता है और इसको हम एसईओ बोलते हैं, जो कीवर्ड रिसर्च होती है, ठीक है, कीवर्ड डालना। ये देखो अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट रिसर्च भी लिखा हुआ है, यानी कोई भी बायर प्रोडक्ट रिसर्च से सर्च करे तो मैं भी हूँ उस पर। प्रोडक्ट रिसर्च मैंने यहाँ पे भी लिखा हुआ है, ठीक है, competing price, criteria for finding a winning product, ठीक है, ऐसी चीज़ों से बायर हमें तलाश करता है। उसके बाद आप इसमें कुछ टैग्स भी डालते हो। टैग्स क्या होते हैं मैं आपको आगे लेके आता हूँ, ठीक है। अभी मैं आपको gig बनाना भी सिखाऊंगा यार, परेशान नहीं होना, वीडियो को एंड तक देखना है। Amazon research, PL product research, PL product hunting, product hunting, Amazon hunting, ये सारे कीवर्ड्स हैं जिससे बायर आपको तलाश करेगा, ठीक है, ऊपर आके। अब हम चलते हैं gig क्रिएट करने पे कि gig हमने क्रिएट कैसे करनी है।
चलें शुरू करते हैं वीडियो को। अभी मैंने सिर्फ आपको इंट्रो दिया कि यार gig होती क्या है, ठीक है। उसके बाद अब हम gig पे जाएं, यहाँ पे आपने क्लिक करना, जैसे मैंने आपको बायर और सेलर अकाउंट पहले बनाना सिखा दिया, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, अगर नहीं देखा वीडियो तो वो पहले देख लेना। उसके बाद अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो, जो आपने अपना अकाउंट बनाया, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगी प्रोफाइल की, आपने प्रोफाइल पे चले जाना है। जैसे ही मैं प्रोफाइल ओपन करूंगा, मेरे पास यहाँ पे मेरी वो सेलर अकाउंट आ जाएगा जो मैंने उस दिन आप, उस वीडियो में आपको बनाना सिखाया था। अब यहाँ पे कहता है it seems that you don't have any active gig, कहता यहाँ पे आपकी कोई एक्टिव gig नहीं लग रही मुझे, मुझे कहा आपकी कोई, कहता ऐसा दिख रहा है कि आपकी कोई एक्टिव gig नहीं है यहाँ पे, तो आप अपनी gig बनाओ पहले। तो मैं क्रिएट अ gig पे पहले क्रिएट अ न्यू gig पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं क्रिएट अ न्यू gig पे आऊंगा, ये मुझे वही ऑप्शन देगा जो उसने पहले दी हुई थी सेलर अकाउंट वाली। इस पर मैं कंटिन्यू कर दूंगा, इस पर मैं कंटिन्यू कर दूंगा, जैसे हमने सेलर अकाउंट बनाना आपको सिखाया था, ठीक है। सेलर अकाउंट मैंने पहले डिटेल डाल चुका हूँ, Shabir Sharrow, ये सारा कुछ बना हुआ है, ठीक है, इसी नाम से। यहाँ पे मैं आता हूँ आगे, तो ये भी मैं कंटिन्यू कर देता हूँ क्योंकि मैं पहले बना चुका हूँ तो मुझे ज़रूरत नहीं है अब ये दोबारा दोबारा चीज़ों को एंटर करने की, सिर्फ मैंने कंटिन्यू कंटिन्यू करते जाना है। अब ये यहाँ पे एक ऑप्शन देगा, कहेगा जी, कहेगा आपने एडिट प्रोफाइल करनी है या इसको फिनिश करना है, तो मैं कहता हूँ भाई मैंने फिनिश करना है और आप मुझे ले जाएं gig पे ऊपर। जैसे ही मैं इस पे आके फिनिश करूंगा ये मुझे gig के ऊपर ले आएगा। अब यहाँ पे आपकी gig क्रिएट होना शुरू होगी। देखो सबसे पहले कहेगा कि टाइटल आपने क्या देना है, I will, आपने I will do आपने ऐसे ही रखना है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ ना आपको नजर आ रहा होगा, हाई थोड़ा सा मतलब ना इतना ज्यादा नजर नहीं आता, ये I will do लिखा हुआ है, I will do something I am really good at, ठीक है। आपने लिखना है कि मैं आपके लिए ये कुछ कर सकता हूँ, मैं इसमें बहुत अच्छा हूँ, ठीक है। मैं अब यहाँ पे लिखता हूँ कि I will do, जैसे मैंने अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग की बनानी है, डू को मैं ऐसे ही रहने, चलो मैं डू खुद लिख देता हूँ, I will do Amazon product hunting and product research, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिख दिया I, I will do Amazon product hunting and product research. मैं यहाँ पे इसको खत्म कर दूंगा। उसके बाद ये देखो यहाँ पे आप अगर आओ, यहाँ पे मैं आपको एसईओ समझाता हूँ मैंने क्या दिया। देखो यहाँ पे मैंने जो वहां पे अपनी gig पे लिखा है वही यहाँ पे लिख दिया, प्रोडक्ट हंटिंग, ठीक है। यहाँ पे देखो अमेज़न भी आ गया, अगर किसी ने अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग तीनों लफ्ज लिखेगा तो मेरी gig भी शो होगी, ठीक है। उसके बाद मैंने प्रोडक्ट रिसर्च भी लिख दिया, अगर कोई अलहदा प्रोडक्ट हंटिंग या प्रोडक्ट रिसर्च लिखेगा तब भी मेरी gig शो होगी, अमेज़न साथ लगा के लिखेगा तब भी मेरी gig शो होगी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इधर आऊं तो आपने कीवर्ड्स का बस ध्यान रखना है कि यार आपने वो कीवर्ड्स टारगेट करने हैं जो अच्छे अच्छे कीवर्ड्स हैं, ठीक है।
अगर आपको इन कीवर्ड्स की समझ नहीं लग रही कि आप ग्राफिक डिजाइनिंग की बनाना चाह रहे हो या किसी दूसरी चीज़ की बनाना चाह रहे हो, तो आप आइडियाज़ ले सकते हो। कहाँ से आइडियाज़ लोगे? देखो मैं अगर यहाँ पे आऊँ, ठीक है, तो आप कैसे आइडियाज़ ले सकते हो? आप ऐसे आइडियाज़ ले सकते हो कि आप अगर देखो यहाँ पे लेवल वन के सेलर कौन है, ये लेवल वन की सेलर है, ठीक है, इसके ज़रा रिव्यूज़ अच्छे हैं, इसके रिव्यूज़ अच्छे हैं। आप नीचे चले जाओ, आप देखो कि यार इसके ये लेवल वन का सेलर है भाई, आप देख सकते हो इसने लिखा I will do Amazon F B A product hunting and product research. इसकी gig हम ओपन कर लेते हैं। परेशान नहीं होना कि भाई मैं आइडियाज़ कहाँ से लूँ, मुझे तो पता ही नहीं है कि मैं लिखना क्या है, मैंने अब दूसरे लोगों ने क्या लिखा। तो आप देख सकते हो जिनकी gigs पहले से बनी है ना, उन पे जाके आप आइडियाज़ ले सकते हो कि यार इसने लिखा I will do Amazon F B A product hunting और अमेजन प्रोडक्ट रिसर्च, अच्छा कीवर्ड डाला हुआ है। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे आओ तो आप इसकी gig, आप इसके वो भी देख सकते हो, प्रोफाइल भी देख सकते हो कि यार इसने कैसी प्रोफाइल बनाई। यहाँ से आइडिया लेना है, कॉपी पेस्ट नहीं करना सारा, ठीक है, आइडिया लेना, बाकी आपने दो तीन को कॉपी रख के कॉपी करके पेस्ट कर लेना वर्ड पैड में अपने, और उनसे देख देख के उन पे एडिटिंग कर करके आपने बनाई। यानी या तो आप अपना, अगर इंग्लिश आपकी अच्छी है, कंटेंट राइटिंग अच्छी है, तो आप अपना लिख सकते हो, कोई मसला नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसने क्या किया, डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है। आप इसकी डिस्क्रिप्शन क्या कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, वहाँ पे जाके अपने वर्ड पैड, यहाँ से आप वर्ड पैड आपको ओपन होगा, आप यहाँ से, जैसे मैंने अपनी अभी कॉपी की हुई है लिखने के लिए, तो यहाँ पे जाके पेस्ट कर दो और उसमें दो तीन आप उठाओ, जैसे कि ये मैंने एक उठा ली कॉपी करके, दूसरी आप किसी और लेवल वन के सेलर की खोल लो, ये लेवल वन का सेलर और था यहाँ पे मेरे पास, कहाँ गया, चलो दोबारा मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे हम आएंगे तो लेवल वन की ये सेलर थी सबसे पहले, और दूसरी सेलर ये है लेवल वन की, ठीक है। आप इसकी कीवर्ड, आप इसका ये जो टाइटल है ये उठा सकते हो, वो वाला टाइटल उठा सकते हो, इनसे आइडियाज ले सकते हो कि यार अच्छा अब इन दोनों का मैंने मिक्सचर क्या रखना है, यानी इनके दरमियान में मैं अपना अच्छा आइडिया कैसे सोच सकता हूँ, अपनी क्रिएटिविटी में कैसे सोच सकता हूँ, इनसे सिर्फ आइडियाज लेना है आपने, ठीक है। ये नहीं कि आप सारा कॉपी किया और वही दे मार साढ़े चार पेश कर दिया, चलो जी काम खत्म, नहीं, ऐसे नहीं करना यार, कंफर्ट जोन से बाहर आके सारी चीज़ें करनी है। ये आप प्रोफेशनल एक लाइफ में अपनी आ रहे हो, gig बना रहे हो, आपने ऑर्डर्स लेने हैं, आपने अपना मतलब कि कमाई करनी है, तो ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। अब यहाँ से आप ऑर्डर वो कर सकते हो, आइडियाज़ ले सकते हो, आप इसकी कॉपी करके वहाँ पे जाके पेस्ट कर सकते हो, इससे आइडियाज़ ले सकते हो। देखो यार इसने टूल के बारे में लिखा हुआ है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, जहाँ पे कहाँ गया, हाँ आप देख सकते हो कि वहाँ पे उसने टूल के बारे में लिखा है, इसने टूल के बारे में नहीं लिखा हुआ। वाई चूज मी, इसने क्या लिखा हुआ है, मैंने क्या लिखा हुआ है और उस लड़की ने क्या लिखा हुआ है। आप इनसे आइडियाज़ ले सकते हो और मैं क्या लिखूंगा। आप ये कर सकते हो कि यार एक दो लाइनों से इसकी आइडियाज ले लो, फिर अपनी उसमें मतलब कि उसके सिनोनिम्स लिख लो, जैसे कि वर्ड अब यहाँ पे वर्किंग लिखा है, वर्किंग की जगह कुछ और लिख लो, ठीक है। आप यहाँ पे, यहाँ पे जैसे इसने प्रोडक्ट रिसर्च लिखी है, आप हंटिंग लिख लो, ठीक है, from last one year and hunt a lot of different and good products from my clients and I also handle to Amazon seller account, account of different clients, ठीक है। आप इसमें कुछ एडिटिंग कर सकते हो, अपने अपने लफ्ज लिख सकते हो, यानी कि यार इसकी जगह लफ्ज हटा के कोई दूसरा उससे रेलिवेंट इसका सिनोनिम लिख सकते हो, ठीक है।
अगर मैं अपनी gig पे आऊँ अब, तो जैसे कि मैं आपको बनाना सिखा रहा था, तो अब आपको समझ लग गई होगी कि आइडियाज़ हमने कैसे लेने हैं। दो तीन को कॉपी करो, अपने यहाँ पे जाके पेस्ट करो, उसमें एडिटिंग करो और उसको वहाँ पे लगा दो। ये ना हो कि आपकी और उसकी बिल्कुल सेम लगे, क्योंकि बायर जब आपकी gig पे आएगा वो ये देखेगा कि यार इसकी भी सेम है उसकी भी सेम है, यानी कि इसने उसकी कॉपी की हुई है, यानी ये प्रोफेशनल नहीं है। अच्छा, अब आपने एक काम बड़े अहम करना है, जैसे कि देखो मैंने किया है Amazon product hunting and product research, तो मेरा काम ई कॉमर्स के हवाले से, यानी अमेजोन के हवाले से मेरा काम है। तो मेरी जो कैटेगरी होगी वो ये होगी, business and e commerce management, ठीक है। अगर मैं business and e commerce select कर ली है मैंने कि यार मेरी बिजनेस की कैटेगरी रेलिवेंट है मेरा काम और ई कॉमर्स मैनेजमेंट का मैं काम करता हूँ। अगर आप नीचे आओ, फिर आपने सेलेक्ट करनी है कि भाई आप ई कॉमर्स में तो काम करते हो, बिजनेस में तो काम करते हो, लेकिन आपकी इंडस्ट्री क्या है। इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अगर आपको यार भाई मेरा बिजनेस है, तो मैं आपसे ये तो पूछूंगा ना कि भाई आपका किस चीज़ का बिजनेस है, ठीक है। आप कोई मतलब कि मल्टी टैलेंटेड तो हो नहीं कि आपको अगर मेरा सोफों का भी बिजनेस है, मेरा जी मैं जी लैपटॉप की कारोबार भी करता हूँ जी, मैं ये भी करता हूँ, मैं ये मैं एट अ टाइम जी बीस तीस बिजनेस चला रहा हूँ, ऐसा तो नहीं ना होता। अब आप यहाँ पे अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करोगे, आप कैटेगरी कैसे सेलेक्ट करोगे, आप कहोगे यार मैं ई कॉमर्स के हवाले से काम करता हूँ, ठीक है, और मेरा बिजनेस का काम है, ये मेरी इंडस्ट्रीज हैं जिनमें मैं काम कर रहा हूँ। प्लेटफॉर्म, आपका प्लेटफॉर्म क्या है, आप कहते हो यार मेरा प्लेटफॉर्म जो है वो अमेजोन है। उसके बाद अगर आपका प्लेटफॉर्म ईबे भी है तो आप ईबे भी सिलेक्ट कर लो, अलीबाबा है तो अलीबाबा, दराज है तो दराज, वॉलमार्ट है तो वॉलमार्ट सेलेक्ट कर लो, आपकी मर्जी है। लैंग्वेजेस आपने कौन सी सिलेक्ट करनी है, आपने लैंग्वेजेस में कहना है कि भाईजान मैं जो लैंग्वेज पे काम करता हूँ वो है इंग्लिश, क्योंकि यार आपको बाहर के ऑर्डर आने हैं ज़्यादा, ठीक है, तो आपने इंग्लिश सेलेक्ट करनी है। अदर लैंग्वेज में आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, आप उर्दू सेलेक्ट करते हो, कर सकते हो, आप अगर आप हो सके ना, अगर आप कोई और लैंग्वेज जानते हो, स्पेनिश जानते हो तो आप लिख दो, अगर थोड़ी बहुत भी जानते हो ना तब भी लिख दो, क्योंकि अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। आप उससे क्या कर सकते हो यार, अगर वो स्पेनिश में आपसे सवाल पूछता है यार चलो फिर आप क्या कर सकते हो, उसको गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट करो, उसका जवाब दे दो, और क्या। उसके बाद आप अगर नीचे आओ तो यहाँ पे वो कहता है सर्च टैग्स, ठीक है, सर्च टैग्स पे अगर आप आओ तो कहता है five tag maximum, use letters and numbers only. कहता है आप इसमें फाइव टैग्स डाल सकते हो। टैग से मुराद क्या है, टैग ये होते हैं जो मैंने आपको अभी दिखाए हैं। यहाँ पे अगर आप आओ नीचे, मैं आपको लेके जाऊं तो टैग मैंने आपको अभी दिखाए थे, आ, ये रे tag, Amazon product research, F B A private label, F B A product hunting, F Amazon product hunting and product hunting. ये सारे क्या हैं, पांच टैग्स हैं जिनसे आपको बायर क्या कर सकता है, आपको ढूंढ सकता है कि यार कौन कौन लोग हैं जो इन पे काम कर रहे हैं। एक तो आपने अपने डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड्स लिखने हैं, अपने टाइटल में कीवर्ड्स ये डालने हैं, और एक आपने टैग में भी डालने हैं स्पेशल, ठीक है। उसके बाद अगर मैं टैग पे आऊं तो मैं कीवर्ड्स की रिसर्च कैसे कर सकता हूं, मैं कीवर्ड्स की रिसर्च ऐसे कर सकता हूं कि मैं, अगर मेरा कोई टैब खाली है, हाँ ये वाला है, तो मैं अगर इस पे आऊं तो मैं यहां पे लिखता हूं, देखो मैं यहाँ पे लिखता हूँ अमेज़न, ये देखो अब मैंने अमेज़न लिखा है ना यहाँ पे, तो प्रोडक्ट हंटिंग आ गई, प्रोडक्ट रिसर्च आ गई, ठीक है। उसके बाद अगर प्रोडक्ट अमेज़न एफबीए आ गया, ठीक है। यानी ये वो चीज़ें हैं, ये वो कीवर्ड्स हैं जिनसे लोग हमें रिसर्च करते हैं, जिनसे लोग हमारी सर्च करते हैं कि यार कौन कौन लोग यहाँ पे बैठे हैं, किन किन को मैं ढूंढ रहा हूँ, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा वो चीज़ें हैं जिनसे बायर हमें मतलब ढूंढता है, बायर हमें तलाश करता है, बायर हमें सर्च करता है, ठीक है। ये सर्च इंजन है सारा, ठीक है। यानी बायर सबसे ज़्यादा लिखता है अमेजोन प्रोडक्ट हंटिंग, फिर उसके बाद वर्चुअल असिस्टेंट लिखता है, फिर प्रोडक्ट रिसर्च लिखता है, फिर लिसनिंग, फिर पीपीसी, फिर बैकग्राउंड रिमूव, फिर listening optimization, FB and affiliated websites, ठीक है। बायर सबसे ज़्यादा हमें इस पर सर्च करता है। मैं पूरा अपना कीवर्ड लिखता हूँ अमेजोन प्रोडक्ट, ठीक है। अब मैंने अमेजोन प्रोडक्ट लिख दिया ना यहाँ पे, सॉरी अमेजोन प्रोडक्ट लिख दिया ना। अब यहाँ पे देखो Amazon product hunting, product research, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे Amazon product hunting, Amazon product description, ये भी आ रहा है। उसके बाद मैं अमेजोन प्रोडक्ट हंटिंग पे अगर करूँ तो मेरे पास फिर कितने कीवर्ड्स आते हैं, मैं दे, आप देख लो। Amazon product hunting, Amazon product hunting, Amazon FBA product hunting, Amazon FBA PL product hunting, ठीक है। ये मेरे पास आते हैं कीवर्ड्स। तो आपने क्या करना है, सिंपली इन कीवर्ड्स को सारों को देखना है, इनको एक दफा यहाँ पे आना है, ठीक है। यहाँ पे आगे आपने देख, यहाँ पे आपने लिख लेने हैं कि यार वहाँ पे कौन कौन से कीवर्ड मुझे सजेस्ट कर रहा है वो, कि आप ये वाले कीवर्ड से सर्च कर सकते हो। वो कीवर्ड्स आपने क्या करने हैं, यहाँ पे लाके अपनी gig पे डाल देने, क्योंकि मुझे याद है तो मैं लिख लेता हूँ अमेजोन हंटिंग। मैं भी सिर्फ अपनी तरफ से लिख रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आप लोग बोर ना हो, ठीक है। अमेजोन रिसर्च, ठीक है, और प्रोडक्ट हंटिंग, ठीक है। मैंने तीन टैग डाले हैं, आप लोग पांच डाल सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। पांच मिनिमम आप डा-, मैक्सिमम डाल सकते हैं। कहता है title can not contain letters and numbers, ठीक है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इसमें मैंने एक गलती की थी शायद, हाँ ये मैंने फुल स्टॉप डाल दिया था, ये अब कह रहा है जस्ट परफेक्ट, ये फुल स्टॉप नहीं डालना। अच्छा, अब अगर मैं यहाँ पे आऊँ, मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करूँ तो हो गया, ठीक है। अब ये मेरा कंप्लीट हो गया स्टेप, ये स्टेप मेरा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। ये कह रहा है देखो आपका ओवरव्यू हो चुका है। अब आप प्राइस बताओ अपने, प्राइस आपने क्या बतानी है जी, आप यहाँ पे कहता आप बेसिक प्राइस बताओ। बेसिक प्राइस से जैसे मैंने आपको अभी दिखाया था, यहाँ पे अपनी gig पे भी दिखाया था, कहाँ गई, अ, यहाँ पे होगी, ठीक है। चलो इसकी gig पे मैं दिखाता, ये होती है प्राइस, ये होता है बेसिक, वहां पे भी आपसे ये बेसिक ही पूछ रहा है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे आपको बेसिक पूछ रहा है ना, अब यहाँ पे भी आपने बेसिक डालना है कि भाई वन प्रोडक्ट मैं क्या क्या कर सकता हूँ, कितने पैसों में करूँगा, अगर मैं बेसिक काम करूँगा तो उसके इतने पैसे लूँगा, स्टैंडर्ड करूँगा तो इसके इतने पैसे लूँगा, प्रीमियम करूँगा तो उसके इतने पैसे लूँगा, आपने ये लिखना है, Shabir Sharrow gig पे वापस आता हूँ, ठीक है। इस पर मैं लिखता हूँ कि अगर इसको मैं कोई भी नाम दे सकता हूँ, नेम योर पैकेज, इसको मैं गोल्ड भी दे सकता हूँ, प्लाटिनियम भी दे सकता हूँ, जैसे इसने दिया हुआ है। यहाँ पे आप आएँ तो यहाँ पे देखो इसने इस पैकेज को नाम दिया हुआ है गोल्ड का, ठीक है। तो मैं इसको नाम दे देता हूँ, मैं भी गोल्ड का दे देता हूँ, इतनी कौन सी बड़ी बात है, ये आप कॉपी कर सकते हो, कोई मसला नहीं है, ठीक है। और आप अपनी डिस्क्राइब कर सकते हो कि यार मैं अगर बेसिक पैकेज दूंगा तो मैं उसमें आपको क्या क्या सर्विसेज दूंगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वन प्रोडक्ट, ये मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूँ, ये ना कि आप लोगों ने भी यही लिख देना अगर आप लोगों ने अमेज़न प्रोडक्ट हंटिंग की gig बनानी है, ये मैं सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ। आप लोग जो इतने पैसों में आपको जो सर्विस मुनासिब लगती है आप वो सर्विस दो, ठीक है। उसके बाद मैं लिखता हूँ कि मैं टेन कीवर्ड्स सर्च कर सकता हूँ इसमें, ठीक है, कीवर्ड्स दे सकता हूँ मैं आपको, ठीक है। और मैं आ, बस यार मैं इतना लिख रहा हूँ, आप लोग अपना काम जो आप लोगों ने जितना पैकेज आप देख सकते हो वो दे, दे लेना। यार gig बनाना आप कोई मुश्किल नहीं है, आप दूसरों की gig से आइडिया ले सकते हो कि मैं कैसे बना सकता हूँ, वो आइडिया आपको बहुत हेल्प करेगा। अच्छा, अब आप कहता है कि बेसिक में अगर आप पाँच डॉलर लेते हो, ठीक है, अगर आप बेसिक में प्राइस मैं बाद में करूंगा, कहता है अगर आप बेसिक में जो गोल्ड दे रहे हो आप तो उसकी डिलीवरी कितने दिन में दोगे? मैं कहूँगा यार बेसिक काम है, पाँच डॉलर ही ले सकता हूँ अभी मैं, क्योंकि ज़्यादा नहीं, मेरी पहली पहली gig है तो मैं पाँच डॉलर से स्टार्ट करूँगा, तो मैं थ्री डेज में डिलीवरी इसकी कर दूंगा इंशाल्लाह। उसके बाद आप अगर इधर आएँ तो आप ट्राई नाउ पे करें। ट्राई नाउ से क्या होगा, ये इसको कैंसिल कर दें। ट्राई नाउ से क्या होगा, कहेगा आप अपना स्टैंडर्ड पैकेज बताओ। अब आप अपनी मतलब कि आपने बेसिक तो बता दिया कि यार अच्छा जिन्होंने सस्ते में काम करवाना है उनको ये वाला काम मिलेगा, जिन्होंने दो तीन प्रोडक्ट करवानी है उनको इतने पैसे मिलेंगे, इतने पैसे देने पड़ेंगे, जिन्होंने चार पांच प्रोडक्ट करवानी है उनको इतने पैसे मिलेंगे, देने पड़ेंगे। मैं इसको गोल्ड, गोल्ड कर दिया है, ठीक है, मैं इसको डायमंड कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे लिख देता हूँ कि दो प्रोडक्ट करूँगा और मैं लिख देता हूं कि प्लस मैं कर दूंगा भाई आपको ट्वेंटी कीवर्ड्स, ठीक है। उसके बाद डिलीवरी टाइम मैं आपका कर दूंगा जी, इसमें इंशाल्लाह दो दिन में लगा लूंगा, ठीक है। और आपने प्लाट जब इसमें आना है, प्रीमियम में आना है, तो आपने इसको नाम दे देना, कोई भी, कोई भी नाम दे सकते हो आप, अपना नाम दे सकते हो इसको। यहाँ पे आप हमज़ा लिख सकते हो, बस मैं जैसे मेरा नाम है हमज़ा, मैं यहाँ पे बेसिक पे हमज़ा, यहाँ पे वसीम, यहाँ पे बेग लिख सकता हूँ, कोई मसला ही नहीं है। आप यहाँ पे करोगे मैं फोर प्रोडक्ट दूंगा, ठीक है, और प्लस मैं आपको दे दूंगा, यहाँ पे अगर मैं ट्वेंटी दे रहा हूँ तो यहाँ पे मैं थर्टी कीवर्ड्स की ऑफर करवा दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप आओ तो आपको इसका डिलीवरी टाइम मैं आपको दे दूंगा तकरीबन, यार इसका डिलीवरी टाइम ज़रा दो प्रोडक्ट हैं तो ज़्यादा होना चाहिए ना डिलीवरी टाइम भी, सॉरी, ये फोर डेज़ आप कर लो, आपको इसको मैं आपको भी इसका भी मैं फोर डेज़ में ही दे दूंगा आपको डिलीवरी, ठीक है। उसके बाद यार गलत बयानी नहीं करनी, जो आप जिस टाइम पे डिलीवरी दे सकते हो वो टाइम लिखना है यहाँ पे। मैंने जो लिख, मैंने जो मुनासिब समझा मैंने लिख दिया, ठीक है। प्राइस आपने जो बेसिक प्राइस है ना, जो मर्जी gig बना लो, ग्राफिक डिजाइनिंग जो मर्जी, आपने बेसिक प्राइस पाँच डॉलर से शुरू हो, स्टैंडर्ड की आप लोग रखो अपनी प्राइस दस डॉलर, सॉरी दस डॉलर रखो, सही है। उसके बाद आप अपनी जो इसकी है वो फिफ्टीन डॉलर्स रख लो। आप यहाँ से शुरू हो, जैसे जैसे आपकी रेटिंग बढ़ती जाएगी आप अपनी प्राइस बढ़ाते जाना। अच्छा, कह रहा है एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी, यानी कि अगर आपने एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी, यानी कि अगर आप चाहते हो, मैं अगर बेसिक प्राइस में तीन दिन में डिलीवरी दे रहा हूँ, आप चाहते हो मुझे एक दिन में डिलीवरी चाहिए, तो फिर मैं आपसे पाँच डॉलर नहीं लूँगा, फिर मैं आपसे बेसिक के जो पैसे होंगे ना, अगर आप कहते हो मैं तीन दिन में दे रहा हूँ तो मैं टू डेज में अगर डिलीवरी दूंगा तो मैं जो पैसे होंगे वो मैं आपसे लूंगा इसके दस डॉलर। और अगर आप कहते हो कि स्टैंडर्ड में मैं डिलीवरी दे रहा हूँ चार दिन में, ठीक है, और अगर मैं तीन दिन में डिलीवरी आपको दूंगा तो मैं पैसे फिर आपसे लूंगा उसके पहले मैं टेन डॉलर ले रहा हूँ, मैं फिफ्टीन डॉलर्स लूंगा, ठीक है। उसके अगर मैं चार दिन में कर रहा हूँ, तीन दिन में करूँगा, फिर मैं उसमें तीन प्रोडक्ट्स दे रहा हूँ और ट्वेंटी डॉलर्स ले रहा हूँ आपसे, और सॉरी क्या नाम होता है, फिफ्टीन डॉलर्स ले रहा हूँ, तो मैं आपसे बीस डॉलर्स लूँगा, ठीक है। आप इसको कर सकते हो सेव एंड कंटिन्यू। देखें ये वेरीफाई हो गया। अब जो काम आता है ना, असल काम वो यहाँ पे आता है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन और आपकी ब्रीफली डिस्क्राइब योर gig, अपनी gig को क्या करें, डिस्क्राइब करें, अपनी gig के बारे में तफसीलन हमें बताएं कि आपकी gig है क्या, किस चीज पे है आपकी gig, ठीक है। तो आपने वो चीज बतानी है। आपने, मैंने आपको बता दिया कि आपने डिस्क्रिप्शन वगैरह कैसे लिखनी है, दो तीन चार पांच की आपने जो लेवल वन के सेलर हैं उनकी कॉपी करनी है, उनसे आइडियाज लेने और अपनी gig को राइट करना है आराम से बैठ के वर्ड पे, फिर यहाँ पे आके आप पेस्ट कर सकते हो। क्योंकि मैंने अपनी पहले gig बनाई हुई है, ठीक है, अच्छी मेहनत करके, तो मैं क्या करता हूँ, इसको कंट्रोल ए करता हूँ, सारे को कॉपी करता हूँ, ठीक है, और यहाँ ला के क्या कर देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ। अगर मैं आपको यहाँ पे ये, अ, लिखना सारा बताना लग गया ना तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं फिर नीचे आऊँ तो मुझे कहता है कि अगर आपने कस्टमर से, अ, कोई क्वेश्चन करना है एंड मतलब कि अगर आपने कस्टमर से कोई क्वेश्चन करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। अगर करना है तो कर लेना, नहीं तो सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद मैं आपको ये बताता चलूं, बैक टू डिस्क्रिप्शन, मैं आपको ये बताता चलूं कि आपने करना क्या है। आपने डिस्क्रिप्शन जो है वो बारह सौ करेक्टर्स की आप लिख सकते हो। करेक्टर्स होता है जैसे कि ये देखो, मैंने ये एफ लिखा है ना, तो ये एक करेक्टर है मेरा। मैं ऐसे करेक्टर जो हैं वो मैं बारह सौ लिख सकता हूँ, ठीक है। बारह सौ की लिमिट्स में बाहर नहीं जा सकता, ठीक है, वो fiverr इजाज़त नहीं देता उसकी, ठीक है। उसके बाद मैं रिक्वायरमेंट्स पे आता हूँ, तो रिक्वायरमेंट्स पे मुझे कहता है कि भाई get all the information you need from your buyer, add a new question. आपने जो भी अपने बायर से डिटेल लेनी है ना कि यार अगर आपने ऑर्डर प्लेस करवाना है तो उसके लिए आपने मुझे ये चीज़ देनी है। मैं कहता हूँ यार आप क्या करो, प्रोडक्ट का बस मुझे नेम बता दो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल होती तो और भी चीज़ें हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ ये लिख रहा हूँ, आपको जो मुनासिब लगे आप वो लिख सकते हो, ठीक है। मैं ऐड कर देता हूँ एंड सेव एंड कंटिन्यू कर देता हूँ कि यार मुझे सिर्फ प्रोडक्ट का नाम ही चाहिए, आपकी जो मर्जी हो आप वो लिख सकते हो। अच्छा, अब जो सबसे अहम पार्ट आता है ना इसमें, वो आता है जी आपकी जो fiverr gig की प्रोफाइल होती है। देखो प्रोफाइल एक बहुत अच्छा इंपैक्ट डालती है किसी भी gig के ऊपर। अगर आप यहाँ पे आओ, ठीक है, अगर आप इनकी प्रोफाइल देखो भाई की, ठीक है, ये नाम इनका है जी हमाद तारिक साहब। हमाद तारिक साहब की प्रोफाइल दिखाता है Amazon product hunting and F B A product hunting. दो कीवर्ड तो इसके यहाँ पे पूरे हो रहे हैं और सबको दिख रही है इसकी प्रोफाइल। अगर आप देखो तो आपको सारी प्रोफाइल दिखेगी इसकी पूरे डब्बे में। और इसने मंथली रेवेन्यू, सारा रेवेन्यू इसने बता दिया कि मैं क्या क्या रेवेन्यू दूंगा, यानी कि मैं पाँच हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक प्रोडक्ट विद लेस देन, अ, मतलब वन ट्वेंटी रिव्यूज़, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप आओ तो मार्केट वगैरह बता रहा है। तो आपने क्या करना है, एक अपनी छोटी सी तस्वीर, तस्वीर से बड़ा अच्छा इंपैक्ट पड़ता है आपकी किसी भी प्रोडक्ट की जो मतलब प्रोफाइल होती है ना, आप उसमें अपनी तस्वीर लाजमी लगाएं। तस्वीर सेल्फी नहीं लगानी, तस्वीर जैसे कि इस बंदे ने लगाई हुई है यहाँ पे, ये तस्वीर आप देख सकते हो इसकी, ठीक है, इसकी तस्वीर वाज़ेह है, ठीक है, और कोई मतलब कि मॉडर्न तस्वीर नहीं है, बस उसने आराम से सादा ही तस्वीर खिंचवाई हुई है और यहाँ पे लगा दी है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ना सारा कुछ अपनी प्रोफाइल के बारे में लिखा हुआ है। अच्छा, अब इसका सबसे बड़ा क्वेश्चन जो होता है, इसका साइज क्या है, ठीक है। इमेज का जो आपका साइज है ना, वो आपने जैसे ही यहाँ पे ब्राउज करना है, आप यहाँ पे, मैं अगर कोई भी इमेज यहाँ से उठा लेता हूँ, अभी अभी मैं यहाँ से पिक्चर्स में जाता हूँ, ठीक है, कोई भी इमेज मिले, मैं ये वाले अपनी थंबनेल ही उठा लेता हूँ, ये नहीं करेगा, कहता जब मिनिमम। अच्छा जी, अब यहाँ से हमें, क्योंकि मैंने गलत खुद ही सेलेक्ट किया था कि हमें पता लग जाए, कहता पाँच सौ पचास यानी फाइव फाइव जीरो विड्थ होनी चाहिए उसकी और थ्री सेवन जीरो हाइट होनी चाहिए, ठीक है। कहता है पाँच सौ पचास उसकी क्या होनी चाहिए विड्थ है, और तीन सौ सत्तर उसकी हाइट होनी चाहिए, यानी चौड़ाई लंबाई के बारे में हमें बताया जा रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ से अब कोई ऐसी उठाता हूँ जो कि यार इतने में बनी हो, ओहो ये वाली देख लेता हूँ शायद, हाँ ये वाली देखना लग गई है, ठीक है, ये उतने साइज में और वाजिया भी हो रही है, ठीक है। मैंने ऐसी लगा दी है, आप लोग ने जो बनानी है वो लगानी है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे इसको यहाँ पे आता हूँ, ठीक है, यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे मैं करता हूँ क्लिक। अच्छा जी, अब अगर आप आए तो आपको एक चीज़ करनी पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है। वो चीज़ क्या है जी कि are you a US person, कि आप यूएस के बंदे रहने वाले हैं शहरी। मैं कह देता हूँ अगर हाँ मैं यूएसए का रहने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ ना कि यस यूएस टैक्स है, यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हो, कहता है form W nine is use in the US market for tax purposes. अच्छा, आपने ना झूठ नहीं बोलना यहाँ पे कि हाँ मैं यूएसए का ही पर्सन हूँ, ठीक है। अगर आप नहीं हो तो आप नो पे क्लिक करो, क्योंकि यूएसए का जो पर्सन होता है उससे टैक्स लिया जाता है, ठीक है, उससे वो एक टैक्स लेते हैं, ठीक है, जो कि उनकी fiverr gig का टैक्स होता है। यह कहता है I confirm that all the service I offer on perform while outside of the USA. कहता है कि मैं ये बात कंफर्म करता हूँ, इस बात का आपको यकीन दिलाता हूँ कि जो सर्विस मैं परफॉर्म कर रहा हूँ मैं यूएसए से बाहर बैठ के कर रहा हूँ। मैं नो पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि मैं यूएसए से बाहर ही हूँ, ठीक है, इस टाइम। तो सेव, क्योंकि हम तो पाकिस्तान में है ना, कहता है you are done, close, मैंने क्लोज कर दी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं नीचे आऊँ, ठीक है, इस पे नीचे अगर आप आएँ तो आप पब्लिश gig पे क्लिक करें, ठीक है। जैसे ही आप पब्लिश gig पे आएंगे ये आपको कहेगा कि भाई you did it, your gig is now live, let's get the word out to boost your sales, ठीक है। अब इस पे आपको क्या कहेगा, कहेगा कि भाई आप क्या करो, अपना लिंक वगैरह उठाओ और अपना लिंक शेयर कर दो, आपकी gig जो है वो तैयार हो चुकी है। मैं इसे कहता हूँ ठीक है भाई, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारी gig तैयार की। तो मैं जैसे ही gig पे आऊँगा, यहाँ पे देख सकते हो आप gig की ऑप्शन आ रही है, जैसे मैंने क्लिक किया उस पर, तो अब मुझे ये बताएगा कि मेरी एक्टिव gig कितनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे बता रहा है कि मेरी एक्टिव gig जो है वो एक है, वन यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। मैं इस gig को अब ओपन कर लेता हूँ। ये मेरे पास यही वाली gig जो मैंने अभी बनाई है, ठीक है, वो ओपन हो चुकी है। ये सॉरी, ये वाली gig है, ठीक है। मैं यहाँ से जाके ओपन करता हूँ, यहाँ से ज़रा मसला करती थोड़ा सा, प्रोफाइल में चला जाता हूँ अपनी मैं। ये देखें जी, आप यहाँ पे देख लो कि मेरी जो gig है वो यहाँ पे रेडी है। यहाँ पे आप आ जाओ, यहाँ पे आप देख लो कि मेरे पास जो तस्वीर पड़ी हुई थी फारिग सी, वो मैंने यहाँ पे लगा दी है, ठीक है, क्योंकि मेरे पास मैंने आपको समझाना ही था। बेसिक पे मैंने जो स्टैंडर्ड और प्रीमियम पे जो पैकेज दिया था वो मेरे पास ये है, ठीक है। और जो मैंने अपनी gig की डिस्क्रिप्शन वगैरह डाली थी वो यहाँ पे आ रही है, ठीक है। और उसके बाद मेरा टूल वगैरह का बताया जा रहा है और बताया जा रहा है कि नाम, ठीक है, दूसरा अकाउंट मैंने डाला हुआ है, ठीक है, मेरे दोस्त का, तो यहाँ पे मेरे टैग आ रहे हैं, आप देख सकते हो। और उसके बाद आप एक और चीज़ यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने वन डे और टू डे की भी यहाँ पे ऑफर जो दी थी कि मैं एक दिन में काम करूँगा तो इतने पैसे लूँगा, दो दिन में काम करूँगा तो इतने पैसे लूँगा आपसे, ठीक है, ये भी मैंने डाल चुका हूँ। और अगर आप gig को एडिट करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो, सिंपली ये तरीका आप यहाँ से एडिट कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, ये ज़रूर याद रखना कि आपने क्या करना है, इसकी एसईओ बेहतर करनी है। एसईओ कैसे, यानी ये देखो Amazon product hunting and product research, यानी आपने अपने कीवर्ड्स बेहतर करने हैं। टैग आप सिर्फ पांच ही डाल सकते हो और उन टैग, अगर वो टैग आपने फाइव डाल दिए और आपके पास और भी मतलब कीवर्ड्स आपकी रिसर्च है, आपकी अच्छी रिसर्च है कीवर्ड्स के हवाले से fiverr पे, तो आप क्या कर सकते हो, उसको अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर सकते हो। जैसे अमेजॉन प्रोडक्ट हंटिंग मैंने यहाँ पे भी डाला हुआ है, कंपटीटर मतलब कि यहाँ पे देखो, और उसके बाद मैंने प्रोडक्ट रिसर्च वगैरह भी डाला होगा, यहाँ पे देख सकते हो मैंने प्रोडक्ट रिसर्च भी डाला हुआ है, ठीक है। मैंने यहाँ पे डाला हुआ है F B A private label product research, ठीक है, ये भी मेरा एक पूरा कीवर्ड बनता है, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एफ बी ए होलसेल, यहाँ पे भी पूरा कीवर्ड मेरा बन जाता है, ठीक है। उसके बाद क्राइटेरिया वगैरह, ये क्या है सारा, ये मेरा एसईओ है, ठीक है, जो मेरी gig को रैंक करवाती है। अगर बायर इन लफ्ज़ों से मुझे सर्च करेगा तो मेरी gig भी उस पेज पे शो होगी इंशाअल्लाह, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मिलता हूं मैं किसी अगली वीडियो के साथ। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो मेरी समझ लग गई होगी, आपको पता लग गया होगा कि gig कैसे क्रिएट करनी है, ठीक है। अगर कोई चीज़ की समझ ना लगी हो कमेंट लाइन में मुझसे पूछ सकते हैं। यार वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर देना ताकि आने वाली तमाम वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। सो अल्लाह हाफिज़।